ओके गाइस, व्हाट्स अप, क्या हाल चाल, कैसे हो आप लोग? How are you guys? क्या सब कुछ बढ़िया है? Is everything fine? Please tell me. Is everything fine? Please tell me, क्या सब कुछ अच्छा है, बढ़िया है? प्लीज मुझे बताइए। ओके, सो मैं आ चुका हूं लाइव और आज हम लोग एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक करने वाले हैं। शुरू करें आज के सेशन को। क्या हाल चाल मेरे प्यारे बच्चों, क्या मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? सब कुछ सही है ना? तो चलो देखें कौन कौन यहाँ पर प्रेजेंट है। आज हमें क्या करना है, cheat code to find out van't Hoff factor easily. बहुत सारे, पहले तो मैं आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, हमेशा की तरह चीट कोड बताऊंगा और उसके बाद हम उस पर, अ, क्वेश्चंस करेंगे जिससे आपको van t hoff factor का जो कॉन्सेप्ट है, जो सॉल्यूशन चैप्टर का, वो बहुत आसान तरीके से आपको क्लियर हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। देखें यहाँ पर कौन-कौन प्रेजेंट है। तो आज का जो टॉपिक मैंने लिया है वो लिया है बेसिकली सॉल्यूशन चैप्टर में से, जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है van t hoff factor, और उस पर सवाल बहुत आते हैं। सो उसके बारे में आज हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे। Let's start the session then. शुरू करते हैं आज के सेशन को। सो how you guys, देखिए कितने लोग यहाँ पर प्रेजेंट है। Thank you so much for coming. Saumya, Neetu, एक्सटोमी, Devasmita, Tung, उसके बाद है अनन्या, अनाया, प्राची, ओके, वर्षा, सिकंदर, शनिखा, ओके, आदिल, चलिए वर्षा, चलिए तो बहुत सारे बच्चे आ चुके हैं। Let's start the session मेरे प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं। मेरा नाम है Arvind Arora और आप मुझे देख रहे हैं चीट कोड्स ऑफ केमिस्ट्री में, और आप मुझे देख रहे हैं VEDANTU NEET MADE EJEE channel पे, which is India's biggest channel. आप लोगों की वजह से ये इतना बड़ा बन पाया और इस फैमिली को हमें और आगे बढ़ाना है। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इन चीट कोड्स में आपको बहुत ही बेहतरीन चीज़ें मैं आप लोगों को बताता हूँ हमेशा की तरह। आज भी कुछ स्पेशल है, चलिए शुरू करते हैं। लेकिन I have a request to all of you कि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो इसका मतलब आप अपनी फैमिली के हिस्सा नहीं बने हो। So it's a request from my side कि अगर आप अपनी फैमिली के अभी तक हिस्सा नहीं बने हो तो बन जाइए, इस फैमिली को सब्सक्राइब करिए। ये अपने आप से सब्सक्राइब करने पर ही बढ़ने लगती है। जो स्लाइड्स हैं वो प्रिपेयर किए हैं कार्तिका ने, so thank you so much Kartika. आगे बढ़ते हैं। अगर आपने अभी तक CRASH COURSE ज्वाइन नहीं किया है तो vedantu का जो CRASH COURSE है वो 27 जुलाई से शुरू हुआ है। ये CRASH COURSE का जो प्राइस है वो तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये बिल्कुल भी नहीं है। एक्चुअली ये प्राइस है मात्र दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये, two thousand nine hundred and ninety nine, तीन हजार रुपये से भी एक रुपया कम। आप इस Coupon CODE को यूज कर सकते हो AA2020, और इसको यूज करते ही डेफिनेटली आप लोगों को ये जो you know, uh, जो CRASH COURSE है वो दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये ही मिल जाएगा। <clears throat> इसके लिए आपको क्या करना है, गूगल पे जाके इस साइट को ओपन करना है, या आपको गूगल पे जाके लिखना है, लिखो V D N T dot I N slash Y T C NEET C C. जब आप ये लिखोगे तो आपको वहां पर बाय नाउ पे क्लिक करके आपको Coupon CODE लगाना है ए ए ट्वेंटी ट्वेंटी। वहां लिखा होगा साइड में अप्लाई है Coupon CODE। तो उसके बाद आप ये कोर्स को मात्र तीन हजार रुपए से भी एक रुपए कम में ले पाओगे। तो CRASH COURSE के लिए आप अभी भी एंटर हो सकते हो, वक्त है आपके पास। एंड इसके अलावा गाइज, अगर आप अपने छोटे भाई बहन को रक्षाबंधन पे गिफ्ट देना चाहते हो तो it's a golden opportunity to all of you. अगर आपने अभी तक you know, uh, vedantu का प्रो सब्सक्रिप्शन अपने भाई बहन को नहीं दिया है तो दे सकते हो। 15% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा अगर आप एक Coupon CODE को यूज करते हो यहाँ पर लिंक पे क्लिक करने के बाद। तो लिंक क्या है, that is V D N T dot I N slash Y T pro, ये लिंक है। और उसके बाद ए ए प्रो ये Coupon CODE है जिसको लगा के एक्चुअली आपको क्या करना है, vedantu का प्रो सब्सक्रिप्शन लेना है। पूरे साल भर की फीस तो बहुत ही कम है, मात्र सत्ताईस हजार रुपये, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड फीस है पूरे साल भर की, जो एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट में बहुत कम है। पर मंथ की फीस देखोगे तो वो मात्र बाईस सौ बावन रुपये ही है। और आगे आने वाले समय में ऑनलाइन का चलन बढ़ने वाला है। Hey you have the best opportunity जहां पर फीस बहुत कम है, अभी से जुड़ जाओ वरना वक्त निकल गया तो दिक्कत होगी। संडे को फ्री मॉक टेस्ट है 2 अगस्त को, आप लोग ध्यान रखिएगा। और 3 तारीख को रक्षाबंधन है, आपको पता ही है। सो, अ, 2 अगस्त को आपका फ्री मॉक टेस्ट है और, अ, आप दीजिए और उसके बाद आप चेक करिए कि आपकी तैयारी कितनी है। आज के सेशंस की डिटेल है, सुबह आपके बायो के सेशंस हुए थे, उसके बाद आपके फिजिक्स के सेशन, और अभी आप मेरे साथ, यस मेरे साथ चीट कोड्स देख रहे हो। उसके अलावा हमने हमारे, अ, you know, अ, जो हमारी सक्सेस स्टोरी है vedantu की, उसका सेलिब्रेशन अभी किया था, थोड़ी देर पहले मैंने एक सेशन लिया था। आज हम लोग बात करने वाले हैं van t hoff factor के बारे में। और अगर आपने टेलीग्राम के ग्रुप को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो कर लो। बत्तीस हजार बच्चे ऑलरेडी उसको ज्वाइन कर चुके हैं, आपने नहीं किया तो कर लो। चलिए तो आज के चीट कोड्स को शुरू करते हैं। आज का cheat code van't Hoff factor पे है। अमूमन बहुत सारे लोगों को आता है, लेकिन मैं आप लोगों को यहाँ पे कोई शॉर्ट ट्रिक सिखाऊंगा, ठीक है, ताकि आप लोग उसको अच्छे से समझ सको। Try to understand the things. जो चीज आसान बना दे तो हम लोग मुश्किल चीज को क्यों याद करें। तो हमारे चीट कोड्स का यही है मंत्रा कि हम लोग बेसिकली क्या करेंगे, जन्म जन्मंत्रा, चीजों को आसान बनंत्रा। समझ में आया? तो चलिए van t hoff factor के, अ, इस कॉन्सेप्ट को शुरू करते हैं, इजी बनाते हैं नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से। पर सवाल ये है सबसे पहला कि हम लोग van t hoff factor, जो van t hoff factor है सॉल्यूशन चैप्टर में, उसको यूज ही क्यों करते हैं? Why we need that? हमें van t hoff factor की जरूरत क्यों है, ये तो किसी को नहीं पता। सवाल है ना, हमें van t hoff factor की जरूरत क्यों पड़ती है? एक ऐसा फैक्टर है जिसको हम लोग बेसिकली रिप्रेजेंट किससे करते हैं, इस फैक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग स्मॉल आई से। तो इस फैक्टर की हमें जरूरत क्यों है, तो मैं आपको समझाता हूं। उसकी जरूरत है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज की वजह से। आपको पता है ना कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज जिसमें आती है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, R L V P, relative lowering of vapour pressure, osmotic pressure, depression in freezing point, ये चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज होती हैं।
ठीक है। अब खास बात ये होती है कि जितनी भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज होती हैं, ये colligative property, elevation in boiling point, depression in freezing point, RLVP, osmotic pressure, सबकी सब किस पे डिपेंड करती हैं? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी स्पेशली डिपेंड करती है क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट पे। मेरी बात को ध्यान से सुनना, आप किसी, किसी भी नॉन वॉलेटाइल सॉल्वेंट में, मेरी बात ध्यान से सुनना, आप किसी भी नॉन वॉलेटाइल प्योर सॉल्वेंट में, प्योर सॉल्वेंट में, ठीक है, प्योर सॉल्वेंट में अगर आप ऊपर से कोई सॉल्यूट डालते हो तो सॉल्यूट की नेचर क्या है उससे कोई मतलब नहीं है। जब आप सॉल्यूट को ऐड करते हो तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं, जैसे कि इसका बॉइलिंग पॉइंट चेंज हो जाएगा, जैसे कि इसका फ्रीजिंग पॉइंट चेंज हो जाएगा, जैसे कि इनका वेपर प्रेशर चेंज हो जाएगा, जैसे कि इनका ऑस्मोटिक प्रेशर चेंज हो जाएगा। अब वो फर्क नहीं पड़ता आपने क्या सॉल्यूट डाला है। देखो मेरी बात को ध्यान से सुनना, अगर आप ऊपर से ग्लूकोज डालो, अगर आप ऊपर से ग्लूकोज डालोगे या फिर आप ऊपर से शुगर डालोगे, दोनों ही केस में फर्क नहीं पड़ता आपने ग्लूकोज डाला है कि शुगर, इनकी क्वांटिटी कितनी है उसी के बिहाफ पे इनका कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी चेंज होगा। यानी कि इनका freezing point, boiling point, osmotic pressure, you know RLVP, सारा इनकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी सिर्फ क्वांटिटी पे डिपेंड करती है, सिर्फ क्वांटिटी पे। मतलब समझो, अगर आप मान लो ऊपर से, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आप मान लो, मेरी बात को ध्यान से सुनना जो मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूं, मेरे भाई खुल जा। सो अगर आप मान लो कि आप कंटेनर के अंदर ऊपर से 10 ग्राम, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आपने 10 ग्राम ग्लूकोज डाला तो आपकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी 10 ग्राम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, मतलब उसको चेंज करना पड़ेगा, मतलब क्वांटिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। अगर आप ऊपर से 20 ग्राम डालेंगे तो वो बीस, 20 ग्राम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, मतलब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी उसी के हिसाब से चेंज हो जाएगी। फर्क नहीं पड़ता आप शुगर डाल रहे हो या फिर आप ग्लूकोज डाल रहे हो, मेरी बात को ध्यान से सुनना, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप शुगर डाल रहे हो कि ग्लूकोज डाल रहे हो। अगर आपने 10 ग्राम शुगर या ग्लूकोज डाला तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी उसके हिसाब से चेंज होगा। 20 ग्राम शुगर या ग्लूकोज डाला या यूरिया डाला, व्हाटएवर, आपकी क्वांटिटी पे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिपेंड करती है। लेकिन मजे की बात देखो, हम लोग सोचते कुछ और है और होता कुछ और है। कैसे, वो मैं आपको समझाता हूं। अब होता कुछ यूँ है, ध्यान से सुनिएगा, हम सोच रहे थे कि हमने ऊपर से 10 मॉलिक्यूल डाले हैं सॉल्यूट के, मेरी बात ध्यान से सुनना, हमने ऊपर से 10 मॉलिक्यूल सॉल्यूट के डाले, लेकिन वो अंदर जाके 20 हो गए। मेरी बात ध्यान से सुनना, हमें पता ही नहीं लगा वो अंदर जाके 20 हो गए। तो हमने सोच के तो डाला था, हमने 10 डाले, लेकिन वो अंदर जाके 20 हो गए, मतलब उनका डिसोसिएशन हो गया, मतलब वो टूट गए अंदर जाके। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अब हम तो लग रहे थे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी को 10 के हिसाब से कैलकुलेट करने के लिए, लेकिन अंदर जाके भाई साहब हो गए 20, तो इसका मतलब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी तो हम जो सोच रहे थे उससे डबल आएगी, क्योंकि colligative property is directly proportional to the quantity of solute.
अगर आप 10 सोच के डाल रहे थे तो उसके हिसाब से कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी को कैलकुलेट कर रहे थे, अंदर जाके भाई साहब डिसोशिएट हो गए, टूट गए। जैसे कि आपको बताते हो अंदर जाके टूटता कौन है, आपको बता देता हूं, नमक NaCl, ग्लूकोज नहीं टूटता लेकिन नमक टूटता है, NaCl टूट जाता है Na प्लस और Cl माइनस में, वी ऑल नो, Na प्लस और Cl माइनस में। अब आप सोच रहे थे कि मैंने 10 मॉलिक्यूल NaCl के डाले थे, बट अंदर जाके 10 Na प्लस और 10 Cl माइनस में टोटल 20 हो गए। अगेन मैं कह रहा हूं कि सोल्यूट के नेचर पे डिपेंड ही नहीं करता, उसकी क्वांटिटी पे डिपेंड करता है। आप डाले थे 10, कैलकुलेट कर रहे थे 10 के हिसाब से, अंदर जाके हो गए भाई साहब 20, तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी जो आप सोच रहे थे वो नहीं आएगी, उससे जस्ट डबल आएगी। Are you getting my point? तो डिसोसिएशन क्या करता है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की जो ऑब्जर्व वैल्यू उसको चेंज कर रहा है। अब दूसरा एग्जांपल लो, कभी कभार हम लोग सोचते हैं हमने डाले थे 2, बट अंदर जाके भाई साहब हो गए 1। मेरी बात को ध्यान से सुनना, आपने डाला था 2 बट अंदर जाके हो गए ये 1, मतलब दोनों क्या हो गए, बेसिकली डाइमराइज हो गए। दोनों ने क्या किया, बेसिकली आपस में बॉन्ड बना के 2 का 1 कर लिया, 2 का 1, 2 का 1, समझ रहे हो। तो ये एग्जांपल किसके आते हैं, जब आप बेंजोइक एसिड को बेंजीन में डालते हैं। बेंजोइक एसिड क्या होता है, C six H five C double O H, इसको जब आप बेंजीन में डालते हो तो ये डाइमराइज हो जाता है। डाइमराइज का क्या मतलब है, दो बेंजीन के रिंग, आप देखो ये पहला बेंजीन का रिंग है, ये दूसरा बेंजीन का रिंग है, यानी कि बेंजोइक एसिड की बात कर रहा हूं, ये सी डबल ओ एच है। तो इसका ऑक्सीजन उसके हाइड्रोजन के साथ क्या करता है, हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। So here we have a hydrogen bond. अब देखो इसका ऑक्सीजन, इसका हाइड्रोजन उसके ऑक्सीजन के साथ भी क्या कर रहा है, हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है। तो ये बेसिकली क्या हो गए, दो के एक हो गए। अब आप सोच रहे थे कि आपने तो दो डाले, लेकिन अंदर जाके पता लगा कि ये तो एक हो गया है। तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी जितनी सोच रहे थे उससे आधी आएगी, क्योंकि आप दो के हिसाब से कैलकुलेट कर रहे थे और ये बेचारे दो तो मिक्स होके एक बना रहे हैं, इसका मतलब colligative property has been changed. तो आप सोच कुछ रहे थे, हो कुछ रहा है। अब, अब आप लोग थियोरेटिकली कुछ सोच रहे थे और आप प्रैक्टिकली कुछ और देख रहे हो, समझ में आ रहा है? आप कैलकुलेट कुछ कर रहे थे, ऑब्जर्व कुछ और हो रहा है। तो यहां पर इस समस्या को दूर करने के लिए वी नीड, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि यहां पर बार-बार quantity of solute has been changed, बार-बार सोल्यूट की क्वांटिटी चेंज हो रही है, तो हमें एक ऐसे फैक्टर की जरूरत है जो कि इसको इम्बैलेंस चीज को बैलेंस कर सके। जो सोल्यूट बार-बार चेंज हो रहा है, उस सोल्यूट की क्वांटिटी जो चेंज हो रही है उसके लिए वी नीड अ फैक्टर, जिसको आप लोग क्या करो, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी से मल्टीप्लाई करो तो आपको एग्जैक्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की वैल्यू कैलकुलेट होके आ सके। We need a factor and that's why we need van't Hoff factor. हमें van't Hoff factor क्यों चाहिए, बहुत कम लोगों को पता होता है कि यहां पर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी सॉल्यूट की क्वांटिटी पर डिपेंड करती है। हम लोग सोच रहे थे कि हमने एक डाला, अब अंदर जाके दो हो गए, तो सोल्यूट की क्वांटिटी चेंज हो गई, इसका मतलब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी चेंज हो गई, हमारी तो समस्या हो गई। In that case we need a van't Hoff factor. Now what is van't Hoff factor, उसके बारे में बात करेंगे। अब आपको समझ में आ गया होगा कि van't Hoff factor की जरूरत क्यों है।
Why we need van't Hoff factor? Van't Hoff factor की जरूरत क्यों है? पर चलिए आज मैं आप लोगों को van t hoff factor का फॉर्मूला बता देता हूं। देखो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया कि आप कैलकुलेट, सोचिए जरा आप क्या सोच रहे थे, आप अपने हिसाब से सोच रहे थे कि आपने 10 डाला, पर अंदर जाके कितना हो गया 20। तो आप कैलकुलेट तो 10 के हिसाब से कर रहे थे ना, पर एक्चुअली ये तो 20 के हिसाब से कैलकुलेट होना चाहिए था। तो 20 क्या है, 20 आपका ऑब्जर्व्ड है, ये प्रैक्टिकली आपने ऑब्जर्व किया, बट थियोरेटिकली आपने कैलकुलेट कितना किया 10 के हिसाब से। समझो आप ऊपर से 10 डाल रहे थे लेकिन अंदर जाके 10 के 20 हो रहे थे, समझ में आ रहा है? तो कैलकुलेशन तो आप 10 के हिसाब से कर रहे थे, बट एक्चुअली वो 20 के हिसाब से वेरी कर रहा है। तो इस हिसाब से आप यहां पर एक फैक्टर निकालोगे। फैक्टर क्या होता है कि आप कैलकुलेशन किसके हिसाब से कर रहे थे, 10 के हिसाब से। आ रहा है समझ में? बट एक्चुअली ऑब्जर्व किसके हिसाब से हो रहा है, 20 के हिसाब से। तो van t hoff factor क्या हो गया, 2। अब इसी को आप कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के साथ मल्टीप्लाई करोगे, मतलब अगर आप लिखते हो आर एल वी पी, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, relative lowering of vapour pressure का फॉर्मूला क्या होता है, that is delta P upon P. याद है आप लोगों को आर एल वी पी का ये formula, which is equals to, है ना, which is equals to X, यानी कि मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट। अब आप इसको आई के साथ मल्टीप्लाई करोगे, ये आई, ये van t hoff factor से मल्टीप्लाई कर दो तो आपकी आरएलवीपी सही आएगी। समझो, आ रहा है समझ में? मतलब आप 10 के हिसाब से कैलकुलेट कर रहे थे, आ रहा है 20 के हिसाब से, इसका मतलब there is a factor, double वाला फैक्टर है जिसको आपको कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब आपके पास एग्जैक्ट आंसर आएगा। तो यहां पर क्या है, आप देखो कैलकुलेट किससे किया और ऑब्जर्व क्या हो रहा है, प्रैक्टिकली आपको क्या देखने को मिल रहा है और आप थ्योरेटिकली क्या देख रहे हो, उसी के रेशियो को हम लोग van t hoff factor कहते हैं। अब आप दूसरे van t hoff factor का सिर्फ यही फॉर्मूला नहीं होता, मैं आपको van t hoff factor का मास के रिस्पेक्ट में भी फॉर्मूला बताता हूं। मास के रिस्पेक्ट में फॉर्मूला जरा समझो, इसको कैसे समझोगे मास के रिस्पेक्ट में फॉर्मूला। देखो यहां पर एक बात आप ध्यान से समझना, जो क्वांटिटी होती है, नंबर ऑफ मोल्स, मैं अगर आपको कहूं कि चलो मोल का फॉर्मूला बताओ, तो मोल का फॉर्मूला क्या होता है, given mass by molar mass, ठीक है। और अभी मैंने आपसे कहा कि colligative properties directly proportional to the quantity of solute, यानी कि मोल्स ऑफ सॉल्यूट, और मैं ये भी कह सकता हूं कि anti proportional to molar mass of solute. तो बेसिकली क्या हो गया, जब आप यहां पर पीछे क्या लिखते आए, लिख के आए थे, ऑब्जर्व्ड बाय कैलकुलेटेड, ये आपने फॉर्मूला लिखा था। मास के केस में उल्टा होता है, normal molar mass divide by abnormal molar mass. मैं आपको मतलब समझाता हूं, अगर आप लोग यहां पर जरा आप ध्यान से देखना, इसको आप लोग इस तरह से समझ सकते हो कि देखो मैं ये पेन लेता हूं, मेरी बात ध्यान से सुनना, ये पेन एक समझ लो एक पार्टिकल है, मैंने मैंने एक समझ के डाला अंदर, एक समझ के डाला, ध्यान से समझना, मैंने एक समझ के डाला, अब एक समझ के डाला पर अंदर जाके टूट गया, अब आप लोग मुझे बताओ कि अंदर जाके जब ये टूटा तो आपको क्या लगता है कि मोलर मास कम नहीं हो गया? Basically molar mass, molar mass क्या है? स्पेसिफिक होता है, ठीक है। अब आपने पूरा डाला था लेकिन अंदर जाके टूट गया तो मोलर मास कम हो गया। तो डिसोसिएशन के केस में मोलर मास डिक्रीज हो जाता है, समझिए, डिसोसिएशन के केस में मोलर मास डिक्रीज हो जाता है। समझ में आ गया? याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। In the case of dissociation, जब डिसोसिएशन होता है, जब चीजें टूटती हैं तो मोलर मास घट जाता है। तो इसी केस में एसोसिएशन के केस में क्या लिखोगे? एसोसिएशन के केस में मोलर मास इंक्रीज हो जाता है। समझ में आ गया? तो आपने पीछे जो लिखा और अब जो लिख रहे हो उनमें दोनों में फर्क होगा। वहां पर आप क्या कर रहे थे जरा देखो, वहां पे आप एक्सपेरिमेंटल चीज को ऊपर लिख रहे थे और थ्योरेटिकल चीज को नीचे लिख रहे थे। यहां पर उल्टा करोगे आप मोलर मास के केस में, क्योंकि molar mass is anti proportional to number of moles. यहां पर जरा देखो, यहां पर थ्योरेटिकल मोलर मास को जो आप कैलकुलेट करते आ रहे हो उसको ऊपर लिखोगे और एक्सपेरिमेंटल मोलर मास को नीचे लिखोगे। मेरी बात को समझना, आप सोच रहे थे कि आपने एक ग्लूकोज, एक एसिडिक या एक एसिडिक एसिड डाला जिसका 60 मोलर मास होता है, ठीक है, लेकिन अंदर जाके तो वो टूट गया, तो मोलर मास बेसिकली घट गया। तो यहां पर थ्योरेटिकली आप कुछ और सोच रहे हो, प्रैक्टिकली कुछ और सोच रहे हो। अब ना ये बड़ा कंफ्यूजिंग है, मतलब आई की मैंने आपको फॉर्मूले बता दिए। फॉर्मूले क्या होते हैं? Observed colligative property divide by calculated colligative property. इसका जस्ट अपोजिट कर दो। मैं आपको अपोजिट क्यों बोल रहा हूं, मेरी बात ध्यान से सुनना। मैं आपको कह रहा हूं सिर्फ आप इतना याद रखो, जो मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूं वो ये है, मेरी बात को ध्यान से सुनना। आई की वैल्यू होती है observed colligative property divide by calculated colligative property. Observed का मैं किससे सेंस ले रहा हूं? एक्सपेरिमेंटली आपने क्या देखा। कैलकुलेटेड का मैं किससे सेंस ले रहा हूं? थ्योरेटिकली आपने क्या देखा। समझ में आता है? थ्योरेटिकली आप कुछ और देख रहे हो, एक्सपेरिमेंट से कुछ और निकल के आ रहा है। अगर आपको यही फॉर्मूला मोलर मास पे अप्लाई करना है तो जस्ट अपोजिट करना पड़ेगा, मतलब थ्योरेटिकल मोलर मास, ठीक है, divided by experimental molar mass. बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जहां पर डिसोसिएशन के केस में नंबर ऑफ मोल्स बढ़ रहे हैं तो मोलर मास घट रहा है ना, तो जस्ट अपोजिट लिखोगे। समझ में आ गया? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी अगर आप उसके वे में लिखना चाहते हो तो एक्सपेरिमेंटल ऊपर आता है, थ्योरेटिकल नीचे आता है। लेकिन मोलर मास के केस में थ्योरेटिकल ऊपर आता है, एक्सपेरिमेंटल नीचे आता है। बहुत कम बच्चों को पता होता है, लेकिन ये बड़ा कंफ्यूजिंग है। मैं आपको सिंपल चीज बताता हूं कि अगर आपके पास numerical आ जाए तो आप इसको कैसे सोल्व करोगे। पहले तो आप फॉर्मूला याद कर लो। फॉर्मूला कैसे याद करोगे? अगर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के रिस्पेक्ट में, सब लोग बोलो मेरे साथ, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के रिस्पेक्ट में देखो आई का फॉर्मूला क्या होगा, that is observed colligative property divide by theoretical colligative property, calculated colligative property. और अगर आप लोग इसको इसके साथ नहीं <clears throat> molar mass के रिस्पेक्ट में लिखना चाहते हो तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, theoretical molar mass divide by observe molar mass. लेकिन बड़ा कंफ्यूजन है, ये बहुत अजीब सा है, क्योंकि जो आपके सवाल आते हैं उसमें तो आपको अल्फा की वैल्यू यानी कि डिसोसिएशन कांस्टेंट दिया होता है और हमें समझ में नहीं आता उसको सोल्व कैसे करना है, तो I tell you, मैं आपकी कंफ्यूजन को दूर करता हूं, आपको मैं ट्रिक बताता हूं। Here we have a trick. आप लोगों को van t hoff factor के कैसे numerical सोल्व करने हैं उसका मैं सिंपल तरीका बताता हूं। अभी तक मैं आपको थ्योरेटिकली समझा चुका हूं कि ये कॉन्सेप्ट आया कैसे और एक्चुअली इसका मीनिंग क्या है, इसका यूज कहां पे होता है, ये सब मैं आपको बता चुका हूं। Now will talk about the trick जिससे आप अपने नीट के एग्जाम को जो क्वेश्चंस होते हैं उनको सोल्व कर सकते हो। कॉन्सेप्ट भी क्लियर करता हूं और शॉर्ट ट्रिक भी बताता हूं। तो देखो देखो यहां पर सिंपल केस है, आप लोग सोचो कि van t hoff factor की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि यहां पर there is a dissociation, there is an association. Dissociation हो रहा है और एसोसिएशन हो रहा है उसकी वजह से, ठीक है। तो मैं आपको डायरेक्टली बताऊंगा कि डिसोसिएशन और एसोसिएशन के केस में आप लोग van t hoff factor का जो फॉर्मूला होता है, जो एक्चुअली यूज होता है numerical में, वो कैसे याद करोगे। So here we have a trick, are you guys excited? चलो मैं आपको ट्रिक बताता हूं। देखो भैया सिंपल ट्रिक है, मेरी बात को ध्यान से सुनना। यहां पर देखो डिसोसिएशन के केस में van t hoff factor का फॉर्मूला लिखा हुआ है और एसोसिएशन के केस में van t hoff factor का फॉर्मूला लिखा हुआ है। मैं आपको सिंपल सी चीज बताता हूं। डिसोसिएशन के केस में van t hoff factor यानी कि आई का फॉर्मूला होता है one minus alpha plus n alpha. अब आप कहोगे सर ये सब क्या है, तो मैं आपको बताता हूं। आई तो यहां पर van't Hoff factor है, वीएचएफ। अल्फा क्या है, this is called dissociation constant, क्योंकि डिसोसिएशन हो रहा है। So this is degree of dissociation, sorry alpha की मतलब होती है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। डिसोसिएशन के केस में क्या कहलाता है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, ठीक है, इस पे सवाल करेंगे। और यहां पर एन का मतलब क्या है, एन का मतलब है कि डिसोसिएशन के बाद वो कितने पार्टिकल दे रहा है, समझ में आ गया? डिसोसिएशन के बाद वो कितने पार्टिकल दे रहा है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स। तो मैं आपको ये सब निकाल के दिखाऊंगा, आप चिंता मत करो। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर आप n की वैल्यू इसके लिए निकालते हो, जैसे मान लो NaCl के लिए कोई पूछता है n की वैल्यू कितनी होगी, तो आपको समझाता हूं। देखो अल्फा की वैल्यू तो आपको दी होती है आपको क्वेश्चन के अंदर, आई की वैल्यू आपको निकालनी होती है, एन की वैल्यू आपको सेंस करनी होती है। अगर NaCl के लिए एन का वैल्यू पूछोगे तो NaCl किसमें टूट रहा है, Na plus plus Cl minus, तो कितने आयन दे रहा है ये, तो एन का वैल्यू कितना हो गया दो, क्योंकि दो आयन दे रहा है तो एन का वैल्यू दो हो गया। आई की वैल्यू निकालनी होती है, अल्फा की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दी होती है, एन की वैल्यू सेंस करनी होती है। सेंस करना बड़ा आसान है, NaCl के लिए एन का वैल्यू दो होगा, खत्म हो गई कहानी। अब डिसोसिएशन के केस में अगर ये फॉर्मूला है one minus alpha plus n alpha, तो एसोसिएशन के केस में सिर्फ इतना ही फर्क है। देखो वन माइनस अल्फा तो यहां पर भी कॉमन है, जैसे डिसोसिएशन के केस में क्या था वन माइनस अल्फा, एसोसिएशन के केस में भी क्या है वन माइनस अल्फा, बट सिर्फ यहीं पे फर्क है। डिसोसिएशन के केस में नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ जाते हैं, ये तो मैंने आपको बताया था, क्योंकि डिसोसिएशन होगा तो पार्टिकल बढ़ जाएंगे, समझ में आ गया। अब देखो नंबर ऑफ पार्टिकल डिसोसिएशन के केस में बढ़ते हैं तो इसका मतलब हमको एन से मल्टीप्लाई करना है, समझ में आ गया, अल्फा को एन से मल्टीप्लाई करके लिखना है। लेकिन एसोसिएशन के केस में पार्टिकल्स कम हो जाते हैं, तो इसलिए हम लोग यहां पर अल्फा को एन से डिवाइड करेंगे, एक एक्स्ट्रा टर्म आएगी जहां पर अल्फा को एन से डिवाइड करेंगे। जरा समझो, डिसोसिएशन के केस में नंबर ऑफ पार्टिकल्स बढ़ जाते हैं, समझ में आ गया, तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बढ़ती है, तो इसका मतलब एन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एसोसिएशन के केस में नंबर ऑफ पार्टिकल घट जाते हैं, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी घट जाती है। तो इसका मतलब हमें एन से डिवाइड करना पड़ेगा। यही इसकी ट्रिक है जो जिस चीज को समझ में आ गई कि formula is very easy. Dissociation के केस में फॉर्मूला होता है one minus alpha plus n alpha, association के केस में होता है one minus alpha plus alpha by n, n से डिवाइड करना है, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। यहां पर अल्फा की आई की वैल्यू van't Hoff factor है, अल्फा की वैल्यू होती है डिग्री ऑफ एसोसिएशन जो आपको क्वेश्चन में दिया होता है, और एन का वैल्यू आपको सेंस करना होता है कि एक्चुअली यहां पर कितने मॉलिक्यूल डाइमराइज हुए हैं। अगर आप यहां पर बात करो, अ, एसिटिक एसिड की, तो यहां पर एसिटिक एसिड के लिए डाइमराइजेशन में दो आई की वैल्यू, क्योंकि वो डाइमराइज दो यूनिट एक में बदल रही है, तो एन का वैल्यू क्या होगा, दैट इज टू। आ रहा है समझ में, क्योंकि दो यूनिट एक में बदल रही है। एसोसिएशन कितनी यूनिट का हो रहा है, और डिसोसिएशन का मतलब होता है डिसोसिएशन के बाद कितने पार्टिकल मिल रहे हैं। Now this is really very interesting, जब क्वेश्चन करेंगे तो और समझ में आएगा। तो फाइनली अपन सवाल करते हैं, केस स्टडी करते हैं। मैं आपको बताता हूं इसमें केस बनते हैं अलग अलग। अब मजे की बात देखो, अगर आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट दिया हुआ है, स्ट्रॉन्ग मतलब जिसकी आयनाइजेशन हंड्रेड परसेंट होगी, तो उसके लिए अल्फा का वैल्यू वन होगा। अगर आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट दिया हुआ है, कोई स्ट्रॉन्ग सॉल्यूट डाला है जो कि पूरा टूट जाए, जिसके लिए अल्फा का वैल्यू वन होता है, तो इन दैट केस अगर आप अल्फा का वैल्यू वन रख दोगे किसमें, one minus alpha plus n alpha में, तो आई की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, एन के। मतलब van't Hoff factor उसके बराबर हो जाएगा जितने नंबर ऑफ आयंस आपको मिलेंगे। समझ में आ गया? अप्लाई करके देखते हैं जिससे और समझ में आएगा। जैसे कि लेट्स टेक सम एग्जांपल जिससे आपको और प्रॉपरली समझ में आएगा। चलो एग्जांपल लेते हैं। सपोज करो कि यहां पर HCl के केस में पूछा आपसे, क्योंकि HCl स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, अगर वो पूछे कि यहां पर I का वैल्यू क्या होगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग है तो सारी ये स्ट्रॉन्ग एसिड दे रखे हैं, अल्फा का वैल्यू हमेशा वन ही होगा। आई, अब आई का वैल्यू किसके बराबर होगा, ये देखो यहां पर ये एसिड डिसोशिएट ही होगा, टूटेगा। टूटने के केस में आई का वैल्यू किसके बराबर होता है, one minus alpha plus n alpha. अगर मैं अल्फा की वैल्यू वन रख दूं तो आई की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, एन के। अब आप खुद से बताओ क्या आंसर होगा। HCl के लिए आई का वैल्यू कितना होगा बताओ, दो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये टूटेगा तो एक H प्लस आयन देगा और एक Cl माइनस आयन देगा। Are you getting my point? अब आते हैं HClO4 पर। HClO4 कितने आयन देगा आपको? HClO4 भी यहां पर दो ही आयन देगा। HClO4 कैसे टूटेगा? H plus and plus ClO4 minus. तो यहां पर भी I का वैल्यू दो ही होगा। आपको सिर्फ ये चेक करना है नंबर ऑफ आयंस कितने मिलेंगे। आ जाओ H2SO4 पे। यहां पर H2SO4 को जरा आप देखो तो यहां पर ट्वाइस ऑफ H प्लस और SO4 माइनस टू ऐसे ही टूटेगा। तो बताओ कितने आयन दिए, तीन, क्योंकि दो H प्लस दिए और एक SO4 माइनस दिया। तो आप बताइए मुझे I का वैल्यू कितना हुआ, तीन। क्या ये हार्ड है? क्या इसके लिए आपको चड्डी की जरूरत है, लाल चड्डी शक्तिमान बनना पड़ेगा? नहीं। HCl के लिए I का वैल्यू दो होता है, HClO4 के लिए I का वैल्यू दो होता है, H2SO4 के लिए I का वैल्यू तीन होता है। दैट्स वेरी इजी।
इजी पीजी कुछ नहीं है इसके अंदर, क्योंकि स्ट्रॉन्ग के लिए अल्फा का वैल्यू वन होता है, हंड्रेड परसेंट निकल के आता है स्ट्रॉन्ग के लिए अल्फा का वैल्यू वन होता है। समझ में आ गया? तो आई का वैल्यू एन के बराबर होगा, अगर एन का वैल्यू दो है तो आई का वैल्यू भी दो होगा। Is it clear? चलो स्ट्रॉन्ग बेस पे कर लेते हैं। अगेन बेस स्ट्रॉन्ग है तो यहां पर अल्फा का वैल्यू क्या होएगा? अल्फा का वैल्यू यहां पर भी कितना होगा? वन। अगर हम पूछो आई किसके बराबर है तो वो दो होगा। क्यों? क्योंकि ये टूट के दो आयन देगा, Na प्लस देगा और OH माइनस देगा। Are you getting my point? तो यहां पर आई का वैल्यू दो होएगा। अच्छा, BOH होल्टा इसकी बात करो तो आई का वैल्यू कितना होएगा? तीन होएगा। क्यों? क्योंकि यहां पर एक Ba plus two ion मिलेगा और एक आपको OH माइनस आयन दो मिलेंगे। आप देखो ना OH माइनस आयन कितने हैं, दो, और Ba plus एक, तो टोटल यहां पर आयन मिलेंगे, एक ये मिलेगा, दो ये मिलेंगे, तो टोटल कितना हो गया? तीन। खत्म कहानी। ठीक है, तो स्ट्रॉन्ग में तो कोई समस्या ही नहीं है, स्ट्रॉन्ग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, समस्या आती है वीक में। तो NaOH के केस में दो आएगा, BOH होल ट्वाइस के केस में तीन आएगा। चलो अब किसी भी तरह का सोल्ट ले लो आप, NaCl, NaCl स्ट्रॉन्ग, मैं आपको बता देता हूं ये NaCl एक स्ट्रॉन्ग सोल्ट है जिसके लिए अल्फा का वैल्यू हंड्रेड परसेंट होता है, ऑल टाइप ऑफ सोल्ट। ठीक है, तो यहां पर आई का वैल्यू किसके बराबर होगा? दो के, क्योंकि अल्फा का वैल्यू बेटा यहां पर हंड्रेड परसेंट यानी कि वन ही होगा। जितने सोल्ट होते हैं वो कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाते हैं पानी के अंदर, उसमें से कुछ रहता नहीं है। तो आई का वैल्यू एक्चुअली कितना होगा यहां पर? दो। क्यों? क्योंकि ये दो आयन देगा, एक तो Na प्लस और एक Cl माइनस। अगर K2SO4 की बात करो तो यहां पर कितने आयन मिलेंगे आपको? तीन। तो आई का वैल्यू कितना होगा? तीन। क्यों तीन आयन मिलेंगे? एक तो मिलेगा K प्लस, उसके दो आयन मिलेंगे, और एक आपको SO4 माइनस जिसका एक ही आयन मिलेगा, तो दो और एक कितना हो गया? तीन। तो आई का वैल्यू कितना हो गया? तीन। सॉल्ट, सॉल्ट जो होते हैं बेसिकली वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, ठीक है, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से बना हुआ सॉल्ट स्ट्रॉन्ग होता है, वो कंप्लीटली आयनाइज हो जाता है। अगर आप NaCl की बात करो तो किससे बनेगा वो? NaOH और HCl के, दोनों स्ट्रॉन्ग है तो ये भी स्ट्रॉन्ग होगा। अगर नीचे आ जाओ, अगर इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को देखोगे तो अगर मैं पूछूं यहां पर आई का वैल्यू कितना है तो क्या बताओगे? देखो चार तो आपको K प्लस मिलेंगे और एक ये पूरा, तो टोटल कितना हो गया? पांच। तो आई का वैल्यू यहां पर पांच हो गया, खत्म कहानी। ये भी पूरा टूटेगा, अगर ये तोड़ने जाओगे तो चार तो आपको K प्लस मिलेंगे और प्लस में आपको एक FeCN6 मिलेगा। Are you getting my point? मैं जो बोलने की कोशिश कर रहा हूं आपको समझ में आया? तो स्ट्रॉन्ग में तो समस्या ही नहीं है। अब आती है समस्या वीक में। तो वीक का वाला सीन चेक, चेक कर लेते हैं। देखो वीक वाले केस में क्या होता है, अगर आपके पास केस नंबर टू पे चलता है, अगर आपके पास वीक इलेक्ट्रोलाइट दिया हुआ है, इन दैट केस आपको वो अल्फा की वैल्यू क्वेश्चन में देगा जिसको आपको यूज करनी पड़ेगी। समझ में आ गया? वीक एसिड जैसे कि C S three C W H weak होता है, तो इसके लिए अल्फा का वैल्यू आपको क्वेश्चन में देगा, ठीक है। एच सी एन वीक होता है जिसके लिए अल्फा का वैल्यू क्वेश्चन में देगा। Weak base N H four O H weak होता है जिसके लिए अल्फा का वैल्यू वो देगा।
अमोनिया वीक होता है, जिसके लिए अल्फा का वैल्यू वो देगा, तो उस केस में आपको अल्फा का वैल्यू रख के फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, one minus alpha plus n alpha. मैं अप्लाई करके दिखाता हूं, जैसे कि ये वाला सवाल है। अब देखो इसने क्या कहा, आपको पूछा कि C H three C W H ten percent ionise, मतलब दे दिया उसने अल्फा का वैल्यू दे दिया। आपको पूछता है फाइंड आउट आई। अब पहले तो आप लोग सोचो कि यहां पर आयोनाइज का मतलब क्या होगा कि वो टूटेगा, तो कैसे टूटेगा? वो टूटेगा कुछ इस तरह से, C H three C double O H को जब आप तोड़ने जाओगे, क्योंकि ये वीक है तो रिवर्सिबली टूटेगा, तो कैसे टूटेगा आपको भी पता है यार, ये C H three C W minus और प्लस में एच प्लस। अगर कुछ भी सॉल्वेंट नहीं दिया हुआ है इसका मतलब पानी में जाके तोड़ रहे हो उसको, समझ में आया? तो अगर मैं बोलूं यहां पर बताओ सबसे पहले तो एन की वैल्यू कितनी है, नंबर ऑफ आयन दो, अल्फा की वैल्यू कितनी है टेन परसेंट, टेन परसेंट का मतलब समझते हो ten by hundred, ten percent, ten percent, सौ में से दस, तो अल्फा का वैल्यू कितना हो गया, दैट इज पॉइंट वन। समझ में आया? अब आपको आई का वैल्यू निकालना है, क्योंकि डिसोसिएशन हो रहा है, फॉर्मूला क्या यूज करोगे, one minus alpha plus n alpha, ये यूज करोगे। तो चलो वन माइनस अल्फा का वैल्यू कितनी है पॉइंट वन, और प्लस एन अल्फा, एन की वैल्यू कितनी है दो, टू इंटू पॉइंट वन, तो ये कितना हो गया, आई का वैल्यू कितना निकल के आया, ये देखो पॉइंट टू में से पॉइंट वन चला गया, पॉइंट वन, तो वन पॉइंट वन आया आई का वैल्यू। अब देखो अगर यहां पर ये स्ट्रॉन्ग होता, वीक नहीं होता, तो आई का वैल्यू दो आता। अगर यहां पे स्ट्रॉन्ग दिया होता, वीक नहीं दिया होता, तो आई का वैल्यू बेटा दो आता। अब ये वीक है तो आई का वैल्यू दो नहीं है, क्योंकि दस परसेंट ही आयनाइज हो रहा है। तो अब ये घटके कितना हो गया one point one, still it is more than one, अभी भी एक से बड़ा है, ठीक है। और एग्जांपल लेते हैं, तो इसको इस तरह से सोल्व करते हैं, वन पॉइंट वन आंसर आएगा, दैट्स वेरी इजी। चलो तो एसोसिएशन के केस में क्या फॉर्मूला यूज होता है? एसोसिएशन केस में फॉर्मूला होता है one minus alpha plus alpha by n. मैं आपको बता चुका हूं कि अल्फा एसोसिएशन के केस में नंबर ऑफ पार्टिकल कम हो जाते हैं, तो आपको एन से डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है। और यहां पर अल्फा यानी कि डिग्री ऑफ एसोसिएशन कहलाता है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन नहीं है ना, this is degree of association, ठीक है। So this is degree of association, ठीक है। चलिए तो मैं आपको अब करके दिखाता हूं, जैसे कि ये लिखा हुआ है देखो C H three C W H dimerize लिखा हुआ है, देखो डाइमराइज अप टू टेन परसेंट। अब आपको देखो डाइमराइज का क्या मतलब है, डाइमराइज का मतलब आपने C H three C W H दो डाले थे, ठीक है, दो डाले थे, अंदर जाके वो क्या हो गए, वो C H three C W H whole twice हो गए, C H three C W H whole twice हो गए, डाइमराइज हो गए। अब मैं सबसे पहले पूछूं कि एन का वैल्यू कितना है, तो बेटा दो आएगा, क्योंकि दो यूनिट डाइमराइज हुई है, दो यूनिट आपस में जुड़ गई हैं, समझ में आ गया। और अब सबसे पहले तो डिग्री ऑफ एसोसिएशन यानी अल्फा की वैल्यू कितनी है, टेन परसेंट, टेन परसेंट यानी कितना हो गया पॉइंट वन।
अब आप फॉर्मूला लगाओ, वो कितना है, I equals to 1 minus alpha plus alpha by N, सारी वैल्यू तो दे रखी है। 1 माइनस अल्फा, अल्फा की वैल्यू कितनी है 0.1 plus alpha by N, 0.1 divided by how much, 2। समझ में आ गया? 0.1 का 2 से डिवाइड करोगे कितना आएगा, 0.05। तो ये टोटल कितना हो जाएगा, आपको पता है ये 0.95 निकल के आएगा। कैलकुलेट कर लो, ठीक है। Is it clear to all of you? सबको समझ में आया? 1 माइनस 0.1 प्लस 0.05, तो ये आया 0.95। अब ये एक से कम आया। मजे की बात देखो, आप लोग याद रखना है, आई का वैल्यू डिसोसिएशन के केस में, डिसोसिएशन का जब केस निकलेगा तो आई का वैल्यू ग्रेटर देन 1 होगा, और आई का वैल्यू एसोसिएशन का केस जब निकल के आएगा तो वो लेस देन 1 होगा। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। सो देयर इज अ डिफरेंस, ठीक है। अब ऐसे इसको सोल्व करना है, 0.95 आंसर आएगा। बहुत बढ़िया, आपको सबको समझ में आ गया क्वेश्चन कैसे करना है। Now will try some questions, हम लोग कुछ क्वेश्चन करके देखते हैं जिससे आपको और ज्यादा समझ में आएगा, ठीक है। चलिए तो let's do some practice question, कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन कर लेते हैं जिससे आपको और ज्यादा डिटेल में समझ में आए। जैसे कि आपको मान लो आपसे पूछ लिया गया, अब आप लोग आंसर करोगे चैट सेक्शन में, जल्दी से बताओ। फाइनली अगर मान लो पहला सवाल दिया है एच टू एस ओ फोर, अब मैं पूछूं आई का वैल्यू कितना होएगा, तो बताओ कितना होएगा, जल्दी से बताओ। पहले सवाल के लिए कौन सबसे पहले आंसर देता है? देखो एच टू एस ओ फोर के लिए आई का वैल्यू सबसे पहले कौन देता है? बहुत बढ़िया, करण ने आंसर दे दिया, आई का वैल्यू यहाँ 3 होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के, समझ में आ गया, इसमें आपको अल्फा की जरूरत नहीं है। अगर पूछूं कि ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में बताओ आई का वैल्यू कितना होगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के लिए आई का वैल्यू कितना होगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के लिए आई का वैल्यू कितना होगा बताओ। यहां पर भी कितना आएगा, 3। ऐसा क्यों? क्योंकि ये भी स्ट्रॉन्ग है। ये कैसे टूटेगा, सी ए प्लस टू और twice of O H minus, तो टोटल कितना हो गया, 2 और 1 3, तो यहां पर भी 3 ही आएगा। आसान है, इट्स वेरी इजी। चलो और देखते हैं। अगर मैं पूछूं चलो इसका बताओ, A L two S O four whole thrice, इसके लिए आई का वैल्यू कितना होगा, इसके लिए आई का वैल्यू कितना आएगा? तो देखो 2 तो आपके पास क्या आ रहे हैं ए एल प्लस थ्री, और 3 आपके पास क्या आ रहे हैं S O four minus two, तो कितना हो गया टोटल 5। ये भी पूरा टूटेगा, आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं, ये ऐसे टूटेगा, ये दो एल प्लस थ्री में टूटेगा और तीन S O four minus two में टूटेगा, तो टोटल आई का वैल्यू 5 हो गया। समझ में आ गया? इसमें क्योंकि स्ट्रॉन्ग होते हैं, इनमें आप लोगों को अल्फा की जरूरत नहीं होती, क्वेश्चन में दिया भी नहीं होता, दिया होगा तो आपको यूज करना पड़ेगा। अब जैसे ये वाला सवाल है, C S three C W H is thirty percent ionise, लिखा है 30% आयोनाइज, इसका मतलब वो टूटा है, डिसोसिएशन हुआ है। तो आप लोग मुझे बताइए, सबसे पहले तो एन का वैल्यू कितना होगा, C S three C W H के लिए एन का वैल्यू होगा 2। अब अल्फा का वैल्यू कितना है, 30% का मतलब क्या हो गया, 0.3, 30% का मतलब 0.3। अब आई का फॉर्मूला क्या होता है, 1 minus alpha plus N alpha, N से मल्टीप्लाई होगा क्योंकि आयनाइज हो रहा है। अब वैल्यू रख दो, 1 माइनस 0.3 प्लस 2 इंटू 0.3, सही है। तो अब आई का वैल्यू कितना हुआ जरा आप लोग मुझे बताइए। That is point one point three, isn't it? One point three, point six में point three, point one point three answer आएगा। Is it clear to all of you? सबको समझ में आया? सबको समझ में आ गया? सबको समझ में आ गया? This is how you can calculate it. 1.3 answer आएगा। क्या बात है, बच्चों ने सबसे पहले ही निकाल दिया। अब मान लो ये सवाल दिया होता तो, अगर आपको दिया होता C S three C W H dimerize, dimerize up to 20%, तो इन दैट के सबसे पहले डाइमराइज हुआ है तो आपको एन का वैल्यू कितना है, डाइमराइज में दिख ही रहा है 2 होगा। डाइमराइज डाई का मतलब 2 ही तो होता है, एन का वैल्यू 2 होगा। इसके लिए अल्फा का वैल्यू कितना है 20%, तो ट्वेंटी बाई हंड्रेड यानी कि ये हुआ 0.2। अब आई का वैल्यू क्या आएगा, 1.2 निकल के आएगा। बहुत अच्छा डाइमराइज है तो 0.2 घटेगा इसमें से, ठीक है, तो आ, ये 0.8 के करीब आएगा। तो वो क्या लिखेंगे, 1 minus alpha plus alpha by N, value रख दो 1 माइनस अल्फा, अल्फा की वैल्यू कितनी है 0.2 प्लस 0.2 डिवाइड बाई 2, अच्छा ये हुआ 0.9, मैं देखा नहीं ध्यान से, 0.9 आंसर आएगा इसका, ठीक है। सो 0.2 0.1 तो गया, ये 0.9 आंसर आएगा, ठीक है। तो 0.9 आप लोगों ने आंसर निकाल दिया। इस तरह से आपको आंसर निकालना है, that's very easy. Is it clear to all of you? बहुत बढ़िया। सो फाइनली हम लोगों ने चीट कोड्स में एक और van t hoff factor को भी खत्म कर लिया। इसी तरह के ट्रिक हम लोग लेके आते रहेंगे। अगर आप चाहते हैं कि किसी और पे भी चीट कोड या ट्रिक बनाई जाए तो आप लोग चैट सेक्शन में अपने सजेशंस दे सकते हो, हम उस पर जरूर काम करेंगे। अपने सजेशंस आप लिख लो, आपको किस में लगता है कि बड़ा हार्ड लगता है आपको सोल्व करने में। So just write down in chat section कि आप कौन सा चीट कोड और देखना चाहते हैं। फटाफट से आप लोग लिखिए चैट सेक्शन के अंदर। सेशन को लाइक करना मत भूलिएगा, जिसका दिल बड़ा होता है लाइक वही करता है। CRASH COURSE अभी भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ये CRASH COURSE एक्चुअली मात्र 2999 रुपए का ही है। This is less than 3000, एक रुपए कम है। और इतना बढ़िया क्वालिटी में आप लोगों को CRASH COURSE इतने कम कीमत पे कहीं भी पढ़ने को नहीं मिलेगा, जहां पर इतनी सारी ट्रिक्स वगैरह बताई जाती हैं। सो आप लोग अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं V D N T dot I N slash NEET C C, that is the link, जिसको क्लिक करके आप जाओगे तो आपको ये Coupon CODE यूज करना है ए ए ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है। So A A twenty twenty that is the coupon code जो आपको यूज करना रहेगा। सो, इसको अप्लाई करते ही आपका ये जो CRASH COURSE है बेसिकली वो मात्र 3000 रुपए से 1 रुपए कम में आपको मिल जाएगा। फटाफट से ज्वाइन कर लो, फिर मत कहना कि हमने गलती कर दी ज्वाइन ना करके। रक्षाबंधन पे आप अपने छोटे भाई बहनों को गिफ्ट दे सकते हो, vedantu प्रो का सब्सक्रिप्शन दिला सकते हो, लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस होती है, test series, assignments, analysis, tricks, बहुत सारी चीजें होती है जिसके लिए आपको इस लिंक पे जाना है V D N T dot I N slash Y T pro. इस लिंक पे जाकर आप लोगों को क्या करना है, प्रो सब्सक्रिप्शन लेना है, जिसकी पूरे साल भर की फीस मात्र 27,000 रुपए है।
यानी कि मंथली फीस देखोगे तो बाईस सौ बावन रुपए है सिर्फ। और उसके लिए अगर आप 15% डिस्काउंट एक्स्ट्रा चाहते हैं तो ए ए प्रो नामक ये कोड आपको यूज करना है। ये लिंक पे जाना है B D N dot I N slash Y T pro और अपने छोटे भाई बहनों को रक्षाबंधन पे आप गिफ्ट दे सकते हो ताकि वो घर पे बैठ के चैन की नींद से पढ़ सके, कोरोना से बच सके। अगेन मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो हमारी ऐप को यूजर्स चॉइस 2019 अवार्ड मिला है, इसको फटाफट से आप डाउनलोड कर लो, बहुत काम आएगा। एंड फाइनली टेलीग्राम का ग्रुप बच्चों, vedantu neet ऑफिशियल हमारा टेलीग्राम का ग्रुप है जिसको तैंतीस हजार बच्चे अभी तक ज्वाइन कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो कर लो, काम आएगा ये भी। और सब लास्ट में जाते जाते मेरी रिक्वेस्ट है, जिसका दिल बड़ा है लाइक वही करता है, तो प्लीज आप लाइक जरूर करना सेशन को। We are working hard on these cheat codes ताकि आप लोगों को छोटे छोटे टॉपिक जो कि इंपॉर्टेंट है उनकी शॉर्ट ट्रिक पता लग सके और आप उसको सोल्व कर सको। ठीक है, thank you so much guys, मिलते हैं अब कल। Till then thank you so much, love you all. This is Arvind Arora signing off. Good night guys, bye.